रुफान मारती समंदर की लहरों के बीश में यहाँ पर यह गंगेश्वर महाद्यों मंदिर मौझूद है और पीछे आप देख सकते हैं कि समंदर की लहरे जो है वो किस तरीके से यहाँ पर रुफान मार रही है यह समंदर की लहरों का शोर जो है वो भी आपको सुनाई पढ रहा है और ये गंगेश्वर महादेव मंदर का मार्ग है तो आई ये चलते हैं यहां से और आपको इस सफर में ले चलते हैं तो ये देखें ये गंगेश्वर महादेव मंदर यहां पर है और हम सफर में चलने वाले हैं तो ये सीडिया यहां पर मौझूद है और आई ये चल हैं और नंदी के लावा ये देखिए यहां पर कई सारे भगवान सब्सक्राइब यहीं मुख्य मंदिर है यह देखिए यहां पर तो गंगेश्वर महादियों मंदिर जो है वह हम आपको दिखा रहे हैं और यहां पर आपको पांश शूलिंग नज़र आज़े देखिए कि यह है कि इन्य हैं खत बड़ा था और अपने-पने कत क के साब से पढ़े खुटूर तस्वीर यहां पर इहां पर आपको दिखा रहे दिखिए समंदर की लहरे यहां पर आती हैं यहां टकराती हैं और इंशुवनिंग से टकराने के बाद वो यहां से रपक लूट जाती तो भगवान का स्नान जो है वो लगातार चल रहा है और ये द्रिश जो है ये अपने आप में बहुत जादा मनोरक है बहुत मनोहक है और ये तस्वीर आपने देखी नहीं होगी क्योंकि ऐसे आम तो पर शोलिंग और एक साथ पांच शोलिंग और ये समंदर की लहरें यकीन म और आप से भी उजारिश करते हैं कि अगर आप दियू आने का प्लान करते हैं तो इस जगे पर जरूर आईए क्योंकि ये जो लहर आने वाली है पहाडों के बीश में से देखिए ये आपको रोमान शित कर देखिए तो बने रही है हमाई साथ दियू शहर में और जो कुछ खास है वह आपको दिखाएंगे लेकिन ये अतिहासिक है खास है हर दिश्टिकोर से